नमस्ते दोस्तों आप सभी का स्वागत है यसोदा किरसोई विलोग में तो बने रहे वीडियो में आज फेराई नहीं रेस्पिक्स हाँ दोस्तों इते मेने पांच छे हारी मिर्ची लेली दो करक ली और चार छे कली लेली और एक दो चम्मस छोटी चम्मस से नास्त दो प्या लेली मीडियम साइच की एक इंच अदरक का टुकड़ा है तो यह ले लिया और इदर तीन टामाटर काट लिए तो यह तीन टामाटर काटूंगी तो इनका सबका अब अच्छे पेस्ट बनाऊंगी यह मिक्सर में पीश के सारा पेस्ट बनाकर रख लूँगी तो इस्ते मे भडैयने बाठे है यह काटकर लिए ते पाने मेें डाल दिये इनकात विखी तो इनकाचे से एक पाने मोरत धोलोंगी में गडे प्र दियए चालू और रख दी कड़िंगी तो इसमें डारूँ नीं तेल कटे तील डाल कि अभ़ए ओ difै उस्टों थेल गराम हो गया मैं आधी नाल द मजीड हागा तो मेथ segunda पाराम रेतात्य हुआ जंद है तो अठन की जो फे TV पीछरいます पीश करग पीश ली थी मेरे तो पीशा मसाला ने डाल दूँए जाले के वो जाज़े हो इसे दोस्तों आप डाल गई हूं धनिया हल्दी नमक यह डाल दे रहे हूं इधा डाल दूँए तमाटा पीश करग दूँए दूँए जाल में तो थोड़ी सी हिंग डालूँगी मैं तो ही अच्छी रहती है भटाय के लिए बादी पन नहीं करती है तो अच्छा रहता है थोड़ी चीडाल देती हूं तो शबाखे पाकालों अच्छा तो दोस्तों मसाला बुंज गया तर्चे से एड़ेखिए मसाला में ने बुंज लिया अब चिपेंगा ने डालूंगी ये इसको कर दूंगी कम लेकिन चालू लगोंगी इसको एसे चमस से एसे केसे बढ़ दिया दिये इस तरीके से देखिए तो एसे कर केसे डाल दूंगी लिप्चिप सब पूरे मसाले में पढ़ गया अब शी में डालूंगी थोड़ी माटर तो ये डाल दी अब इसको अच्छे से चलाती हुए सब मक्स मिला दूंगी बीच में गवार चला दूंगी तेक में तोड़ा पानी डालूंगी तो अब इसको जबत के साबसे में नेकता डाल दिया पानी आमने डालूंगी तो अब पकने दूंगी अब डक के पकाऊंगी बीच बीच में चलाते रहूंगी वू अब दूस्तों मैंने आटा चानलिया नमक ड़ा लिया तो अब लगाँगी यह ज़्वाटोंगी देखियोगे तो सब्जी में टाल देते हूं घ्रुवाटा काट के रख लिया त है नहीं चेस मिघ्स करत हम इतक पार अधिया यह तोस्त रोटी बन गए अगिर रोटी बन गया मैंने लगा लिटाली प्लोत्त मेंने वनाली बेंगन की भरमा तोस्त थे लो प्लटी और मूली की सलाथ तो बन गया दोस्तों खाना मेरा पिर मिलींगे अशी नहीं वीडियो में यह तक के लिए बाई बाई